ऑस्ट्रेलिया डेढ़ सौ के पार, मार्क ख्वाजा ने जड़े अर्धशतक। ऑस्ट्रेलिया के कप्तान एरोन फिंच ने सिडनी क्रिकेट ग्राउंड पर खेले जा रहे पहले वनडे मैच में भारत के खिलाफ टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया है। भारत को इस मैच से पहले हालांकि बड़ा झटका लगा है, उसे हरफनमौला खिलाड़ी हार्दिक पांड्या की सेवाएं नहीं मिल पाएगी, क्योंकि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने उन्हें एक टीवी शो पर दिए गए विवादास्पद बयान पर तत्काल प्रभाव से प्रतिबंधित कर दिया है। अखिलेश मायावती की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले पोस्टर से पट गया लखनऊ। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के महागठबंधन का आज आधिकारिक ऐलान हो जाएगा। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव और बसपा सुप्रीमो मायावती थोड़ी ही देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। इस दौरान सीटों के बंटवारे को लेकर भी ऐलान संभव है। वहीं इस महागठबंधन का हिस्सा Rashtriya Lok Dal, Nishad party, peace party समेत कई छोटे दल हो सकते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले पूरा लखनऊ पोस्टर से पट गया है। दुबई से राहुल का मोदी पर हमला, कहा 2019 सहिष्णुता का वर्ष, साढ़े चार साल असहिष्णुता रही। अंतर्राष्ट्रीय संपर्क कार्यक्रम को जारी रखते हुए कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी इस समय संयुक्त अरब अमीरात के दो दिवसीय दौरे पर है। शुक्रवार को उन्होंने दुबई में प्रवासी भारतीय समुदाय के लोगों को संबोधित किया और उनसे मुलाकात की। विदेश की धरती से राहुल गांधी ने भारतीय समुदाय के लोगों को संबोधित करने के साथ ही साथ मोदी सरकार पर करारा हमला बोला है। राजौरी जिले में आईईडी धमाका, सेना का मेजर और एक जवान शहीद। जम्मू कश्मीर के राजौरी जिले के नौशेरा में शुक्रवार को हुए आईईडी धमाके में सेना का एक अधिकारी और एक जवान शहीद हो गए। वहीं इसके अलावा एक जूनियर कमीशन अधिकारी और एक जवान के घायल होने की सूचना भी है। सूत्रों ने इस घटना की जानकारी दी है। सूत्रों के मुताबिक ये धमाका राजौरी जिले से सटे एलओसी पर पुखरानी इलाके के रूपमती चौके के नजदीक हुआ है। माया अखिलेश गठबंधन न तिरानवे जैसी बीजेपी है, न मुलायम काशीराम जैसा करिश्मा। उत्तर प्रदेश की सियासत में मायावती और अखिलेश यादव की संयुक्त प्रेस वार्ता से नई इबारत लिखी जा रही है। 2019 के लोकसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी को मात देने के लिए 23 साल पुरानी दुश्मनी भुलाकर सपा बसपा सूबे में एक बार फिर गठबंधन की राह पर है। वहीं उन्नीस सौ तिरानवे में राम मंदिर आंदोलन पर सवार बीजेपी को हराने वाली मुलायम काशीराम की जोड़ी की तरह मोदी लहर पर सवार पार्टी को हराने के लिए अखिलेश मायावती की जोड़ी बन रही है। हालांकि उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2019 तक गंगा, गोमती और यमुना में बहुत पानी बह चुका है। यही वजह है कि माया अखिलेश वाले इस गठबंधन के लिए 25 साल पहले जैसे नतीजे दोहराने बड़ी चुनौती माना जा रहा है।